हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप Kotak Mahindra Bank का Debit Card, जो भी कार्ड के नंबर होते हैं, उनके सीवी नंबर, उनके कैसे देख सकते हो, है ना। अगर आप नेट बैंकिंग यूज़ करना चाहते हो तो उनकी ज़रूरत होती है। तो सबसे पहले आपको Kotak Mahindra Bank में अकाउंट खुलवा लेना है। खुलवाने के बाद आपको Kotak Mahindra Bank की एप्लीकेशन में आना है, है ना। इस एप्लीकेशन में आने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखने वाला है। तो आपको क्या करना है, आपको Debit Card यहाँ पर चेक करना है। सबसे पहले आपको kotak 811 पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर बैलेंस आप देख सकते हो, बहुत ज़्यादा रुपए हैं, <laughs> एक रुपये पड़ा है। और हाँ, उसके बाद आपको यहाँ पर वर्चुअल Debit Card पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने आपका Debit Card दिखने लग जाएगा। यहाँ पर आपके कार्ड नंबर दिखेंगे, यहाँ पर आपका नाम, यहाँ पर एक्सपायर डेट, और इस पर जैसे ही सो इस पर क्लिक करोगे ना सो सी वी वी पर, तो आपके जो भी पीछे के सिक्योरिटी कोड होते हैं वो दिखने लग जाएंगे। तो यहाँ पर आप इसको कंट्रोल भी कर सकते हो कार्ड को, जैसे भी आपकी मर्जी हो। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसे मंगा भी सकते हो। यहाँ पर देखो कॉन्ग्रेचुलेसन, ये डिस्पैच हो चुका है मेरे पास, यानी रिक्वेस्ट मेरे पास पहुंच चुका है। छः से सात दिन के अंदर आपके पास ये आ जाएगा। अगर आपके पास ये नहीं है तो इसे मंगा सकते हो। और अगर आप Kotak Mahindra Bank में अकाउंट ओपन कराना चाहते हो, किसी का किसी का अकाउंट ओपन कराना चाहते हो तो वो भी करा सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। इजीली तरीके से फ्री में आप Kotak Mahindra Bank का अकाउंट खुलवा सकते हो। जीरो बैलेंस अकाउंट है, इतना तो आपको पता ही होगा। तो यहाँ पर मैंने देखो आपको दिखा दिया है कि कैसे आप Debit Card देख सकते हो और कैसे आप इसका यूज़ करके नेट बैंकिंग वगैरह चला सकते हो। अगर आपके पास फिजिकल Debit Card नहीं है, नो प्रॉब्लम, आप पेटीएम वगैरह, गूगल पे वगैरह उसमें इसकी रिक्वायरमेंट होती है, है ना। तो आप यहाँ से देख सकते हो कार्ड नंबर, सीवी नंबर, आपका नाम जो भी है, यहाँ पर कार्ड कॉपी नंबर, यहाँ पर कॉपी वगैरह जो भी इसमें करना होता है कर लीजिएगा। और हाँ, अगर आपको Kotak Mahindra Bank में अकाउंट खुलवाना है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ पर आपको Kotak Mahindra Bank का जो है लिंक मिलेगा, आप इसी तरीके से आप खुलवा सकते हो फ्री में।